式 कि हरकिसी को सुननी जाहिए आपको बहुत idea मिल जाएगा इससे अगर रेलेशन्शिप में जूज रहे हो तो हाँ जी मिल गई actually न ये success story के उपर एक voice note भी आया हुआ था तो वो उस चक्कर में थोड़ी सी मैं याद कर रही थी कि कहां है कहां है बहुत सारी success stories उन्होंने voice note भी भी भीटा था लेकिन उसके अंदर वो रो रहे हैं और थोड़ी सी कुछ personal बाते शेर की हैं तो वो मैं आप लोगों में साथ शेर नहीं कर रही हूँ पर जस्ट मैं आपको दिखा रही हूँ कि उन्होंने एक voice note भीजा है और voice note के साथ में ही उन्होंने आप उपर देख सकते हो यहाँ पर voice note है ठीक है तो चलिए और शुरू करते हैं success story हलो बेटा शाम्भवी तुम मेरी बेटी जैसी हो मैं तुमसे एज में बहुत बड़ी हूँ लेकिन तुमसे जो सीखा है वो मैंने अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं सीखा मैंने तुमसे ओपोनो पोनो प्रेयर सीखी है लव वाइबरेशन भेजना सीखा है मैं तुम्हारे मम्मी की उम्र की होंगी या हो सकता है उनसे भी बड़ी हूँ मुझे तुमसे प्यार है तुम मेरी बेटी लगती हो मुझे और ऐसा लगता है जैसे online और विडियों के थो मुझे मेरी बेटी मिल गई है तुम बहुत अच्छा गाइड करती हो और तुम बहुत अच्छा काम कर रही हो तैंक यू सो मच, आई लोब यू मैंने बहुत तो स्ट्रगल किया है लाइफ में मेरी लाइफ बहुत जादा अप्स अडाउन से भरी रही मेरे हस्बन की डेथ हो गई 5 साल पहले पहले से भी 17 साल पहले मेरा बेटा अमेरिका के लिए निकला पैढ़ने के लिए गया हुआ था और उसके बाद वो वहीं पर बस गया कभी ना कोई कॉल ना मैसेज फादर के लिए वो बस एक बार बीच में आया था फिर उसके बाद दो बार उसने आने का प्लान बनाया लेकिन वो आया नहीं और उसके साथ मेरे रिष्टे यही सब बाते करते करते धीरे धीरे खराब हो गए मैं हमेशा से चाहती कि मैं उसके साथ रहूं यहां अकेली पड़ी रहती हूं या फिर वो मेरे साथ रहे कैसे भी हो हम मा बेटा साथ रहे लेकिन वो मेरी इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं होता था और चीजें बहुत अजीब अजीब होते होते उसका और मेरा रिष्टा बहुत जादा खराब हो गया इतनी negativity आ गई कि वो मुझे कुछ भी चिला करके बोल देता था और उसके बाद महीनों महीनों हमारी बात नहीं होती थी मेरी भी गलती है कि मैंने बहुत जादा negative महौल बचपन से बना करके रखा था क्योंकि इतनी जादा negativity में मैं पली बड़ी मेरी upbringing भी बहुत negative family में होई उसके बार शादी भी ऐसे ही चली जैसे की बहुत amazing नहीं पर ठीक है मेरे husband मुझसे बहुत प्यार करते थे लेकिन वैसे ही हमारे लड़ाई भी बहुत ज़ादा होती थी और उसी बीच मेरे बेटे ने जाने का फैसला ले लिया था और पढ़ने के लिए वो जा रहा था लेकिन पढ़ने के बाद भी वो नहीं आया और वो वहीं पर settle होने का सोचने लगा और इतने सालों में तो वो वहाँ पर settle भी हो गया उसकी girlfriend भी बनी फिर हमें बस इतना ही पता चला कि हाँ इनकी शादी भी हो गई है उन्होंने हमें शादी का भी बताया और वो लड़की भी यहां नहीं आना चाहती थी फिर उसके बाद एक साल के अंदर ही अंदर उसका divorce भी हो गया वहाँ पर उसको बच्चा भी हो गया उसकी life भी पूरी messed up होने लगी और वो भी negativity से भरने लगा अब बत आती है आपकी आप आए मैंने open up prayer शुरू कर दी अपने आपको heal करना शुरू कर दिया फिर जब मुझे अच्छा लगने लगा मैं अपने बेटे के बारे में positive सोचने लगी इस बार life में सबसे लंबा time हुआ था मेरे और मेरे बेटे की लड़ाई के बाद हमारी बात ही नहीं हुई थी और लड़ाई बहुत छोटी सी बात पर हुई थी मैं उसको यही बोल रही थी कि मैं अभी जिंदा हूँ और मैं तेरी माँ हूँ और इतने में ही वो बोला कि मैं भी आपका बेटा हूँ, आपसे बहुत प्यार करता हूँ लेकिन मैं भी बहुत negative situation में फसा हुआ हूँ और इसके बाद हमारी इसी बात को लेकर के बहुत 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 हो गई फिर मैंने अपने लिए फिर से ओपन ओपन प्रेयर शुरू की और अपने बेटे को मैंने love vibration भेजनी भी शुरू कर दी फिर मैं अपने gratitude में ये mention करने लगी कि मेरा बेटा और मैं साथ में रहते हैं मेरा बेटा अब बहुत positive हो गया है मेरा बेटा और मेरे बीच में रिष्टा बहुत अच्छा हो गया है मैं अब बहुत सुकून से अपने बच्चे के साथ में रहती हूँ मेरा बच्चा भी बहुत खुश-खुश रहता है और इसके साथ ही मैं कोई-कोई आपका बताया हुआ जो जो आप रोज डालते हो वैसे-वैसे manifestation का कोई भी method जो मुझे अच्छा लगता मैं वो करने लग गई इसके बाद ही कुछ मंत के बाद ही मेरे बेटे ने मुझसे बहुत जादा बाते की वो बाते करते करते रोने लगा और रोते रोते ही उसने मुझे बोला कि उसकी लाइफ बहुत ज़दा खराब हो गई है और वो बहुत ज़ादा negativity का सामना कर रहा है वो इंडिया आ करके अपना कोई business शुरू करना चाता है और उसको समझ नहीं आ रहा क्योंकि वो बहुत failure जैसा महसूस कर रहा है मैं तो ऐसी हो गई कि मैं क्या बोलूँ क्योंकि मैंने ये कभी भी नहीं सोचा था मुझे लगता था कि वो बस मुझे से मिलने आ जाए थोड़े दिन मेरे साथ रहे ले लेकिन वो सच में आ गया वो तीन महीने के बाद उस call के बाद हम दोनों के वीजियो positive बाते हुई उसके बाद वो खुदी आ गया अब वो नहीं जाना चाता वो यहाँ पर अपना एक business डाल रहा है जिसकी वो 60% चीज़ें कर चुका है अभी थोड़ा सा और उसका कुछ बाती है वो वो कर लेगा अब वो मेरे साथ इतनी प्यार से रहता है मुझे रोज डेली किस करता है मुझे वो लेकर के भी गया था अपने ground पर और उसने मुझे दिखाया कि वो यह सारी चीज़ें शुरू कर रहा है मेरे पास में भी कुछ savings थी मैंने उसकी काफी जादा उस चीज़ को लेकर के help की मैं तो उसकी mother हूँ लेकिन उसने भी मेरी बहुत जादा help की उसने कहा मुझे मेरा हाथ पकड़के कि मेरी गलती है मुझे अपनी माँ को समालना चाहिए था जिने मैं पूरा अकेला ही छोड़ करके चला गया अब मेरा life में कोई भी नहीं है मेरी माँ है और मैं हूँ लेकिन मैं चाहती हूँ उसकी life better हो और वो खुश रहे उसकी life में कोई लड़की आए को शादी करे और अपनी life को set करे क्योंकि उसकी जो ex-wife थी उसने वहाँ पर शादी कर ली है और उसको वहाँ पर भी बेबी हो गया है आब ये लोग साथ में भी नहीं दहना चाहते और वो तो बिल्कुल ही खराब तरीके से मेरे बेटे से बात तक नहीं करनती और ना ही मेरे पोते की बात होने देती है वो हमें दिखाती भी नहीं है ना ही हमारी कोई बात होने देती है सारी चीज़ें वो ऐसे करने लगी है लेकिन अब मेरा बेटा बोलता है कि कोई बात नहीं, अब मेरे emotional जितने भी bonds थे सब तूट रहे हैं, कोई बात नहीं, जो होता है भगवान की तरफ से अच्छा ही होता है, वहाँ मेरा बच्चा है, मैं अपना जो भी बन पड़ेगा जरूर करता रहूंगा, लेकिन मैं अब अपनी मा के साथ, खुशी-कुशी यहां पर जीना चाता हूं, अगर आपको ऐसा लगता है कि इसमें कुछ मेरे बेटे के लिए बता सकते हो, तो आप जरूर बता देना, थांक यू बेटा, आप सच में बहुत ही जादा अच्छा काम कर रहे हो, मेरे बेटे की तरफ से भी आपको ठैंके, पाइंग थांके, ठैंके, ठैंके, ठैंको, ठैंके, सू मच कि आपने अपनी कहानी मेरे साथ शेयर की, ठैंक you, तैंक यू, घंक है, अच्छी ती कहानी, इतकी कहानी में, दिखे, मैं उन सारी वच्चों के लिए बोलना चाहूंगी, जो दूसरी कांट्री म है कीजिए यह बात मैं सिर्फ आप से नहीं कह रही है अपने पच्चे तक से कहती हूं लेकिन जिन्होंने इतने सपने संजो करके ना आपको पाल पोस्ट करके बढ़ा किया और आपको भेजा है ना थोड़ा उनको सिर्फ थोड़ी प्यार से बात कर लोगे ठीक है मैं मानती ह आप दूसरे कंट्री जाते हो वहां सिचोवेशन उपर नीचे होती है नेगिटिव मौल है उतना अपना पन और चीज़ें एकदम से नहीं मिल पाती है तो आप थोड़ी जादा नेगिटिव हो जाते हो लेकिन उसमें इन लोगों का कोई कसूर नहीं होता आवा गए हो एक वर पांच मिनिट ही सही बात कर लो वाटसेप छोड़ दो मैसेज भेज़ दो अपनी पोटो बेज़ दो वीडियो कॉल कर लो वह सारे ऑप्शन है ट्राय करो थोड़ी सी बात करनके 17 साल उसके बीच में सिर्फ अपने पादर से मिलने के लिए एक बार आना आप सोचो सब्सक्राइब करया है तो वह इतना नब्वा इतने सालों का करो कि आपको मेरे भाई कि जो भी है जैसा भी है मोहल अच्छा करू कोशिश करू है तोड़ी उलजीवी सी कहानिया है लेकिन ठीक है कोई अब आप यहाँ हो अपना business head कर रहे हो congratulations अब आगे वड़ो ठीक है आप सोच रहे हैं इनके बारे में इनकी शादी के बारे में पर मुझे लगता है जब यह ready हो जब इने लगे कि हाँ अब अपनी life में आगे बढ़ना है या शादी करनी है या चीज़ों को family बनानी अपनी त और बस यही कहाना चाहूंगी कि वह उनका decision होना चाहिए आप उन्हें उस चीज़ के लिए रहने दीजे और वहां पर अगर अपने बच्चे के लिए कुछ भी करना चाहें तो मुझे नहीं रगता कि इसमें कभी भी आप कोई भी बात बोलिएगा बलकि support कीजेगा उन्हे के जैसे ही होनी की कोशश करें अगर कुछ negativity भी है तो आप अपने घर वालों से बात कीजिए अपने परिवार में बात कीजिए वहां रहते हुए भी आप जुड़े रहिए बहुत ज़रूरी है अपने अपना रखी ख्याल अपने अपसे की चिटे हीर सारो प्यार तक क्यो अपने अपने प्रेयर, लब वाइबरिशन, मैनिफेस्टेशन के लिए बहुत सारे मैथर्ट्स, ग्राटिट्योड जोर्नल के अंदर उन बातों को लिखते ना यह सारे चीज़े रही है और इसके बाद में इनका मैनिफेस्टेशन अपने आपी थ्री मंथ के बाद में अपने अपने रखे के लिए बहुत कुछ आपके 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